Hey guys, welcome to the 22nd lecture of the chapter Animal Kingdom. I am Harishu Kumar और इस लेक्चर में हम Class Amphibia के बारे में पढ़ेंगे। तो चलो ये लेक्चर शुरू करते हैं। देखिए, फाइलम कॉर्डेटा में हमने एक सब फाइलम के बारे में पढ़ना शुरू किया था जो है वर्टिब्रेटा, आपको याद हो तो ठीक। वर्टिब्रेटा में हमने दो डिवीजन पढ़ा, एग्नेथा और गैनाथोस्टोमेटा। एग्नेथा हमने कंप्लीट कर लिया और यहाँ तक कि गैनाथोस्टोमेटा में जो सुपर क्लास पाइसेस है ये भी हमने कंप्लीट कर लिया। हमने प्लैकोडर्मी के बारे में पढ़ा, हमने कॉन्ड्रिच थाइस के बारे में पढ़ा, हमने ऑस्टिक थाइस के बारे में पढ़ा। ठीक, अब बात आती है सुपर क्लास टेट्रापोडा की। देखिए, जो सुपर क्लास टेट्रापोडा है ना, इनमें हम चार क्लासेस के बारे में पढ़ने वाले हैं। ठीक, चार क्लासेस के बारे में अभी हम आगे फ्यूचर में पढ़ने वाले हैं। पहला है Amphibia. Amphibia के साथ तो हम इसी लेक्चर में डील करेंगे। आगे फिर हम रेप्टीलिया के बारे में पढ़ेंगे, फिर एविस यानी कि बर्ड्स के बारे में, एंड then mammals जिसके अंदर हम ह्यूमंस आते हैं। ठीक, तो चलो अभी सुपर क्लास टेट्रापोडा का सबसे पहला Class Amphibia के बारे में पढ़ना शुरू करते हैं। तो moving on to the next slide, तो बात करते हैं Class Amphibia की। देखिए, Class Amphibia जो है ये दो शब्द से बना है Amphibia टर्म, एक एम्फी और एक बायोस। एम्फी का मतलब होता है डुअल, बायोस का मतलब होता है लाइफ। ठीक है, तो ऐसा मत समझ लेना कि Amphibia क्लास के मेंबर्स जो होते हैं वो दो जिंदगी जीते हैं, एक बार एक जिंदगी जी लिया मर गए फिर एक और जिंदगी जीते, ऐसा नहीं। डुअल लाइफ का मतलब यहाँ पे क्या है, देखिए ये वाटर में भी रह सकते हैं, इनका एक लाइफ वाटर में है और एक लाइफ लैंड पे, मतलब कि लैंड और वाटर दोनों में रह सकते हैं, दोनों इन्वायरमेंट में रह सकते हैं, इसलिए डुअल लाइफ बोला है। ठीक, जैसे बहुत ही फेमस एग्जाम्पल फ्रॉग। फ्रॉग में आप एक तरीके से देखो तो ये वाटर में रहता है, साथ ही साथ लैंड पे भी रहता है, तो डुअल लाइफ इस पर्सपेक्टिव में डुअल लाइफ कहा गया है। ठीक है, ऐसा मत समझ लेना कि फ्रॉग जो है वो दो जन्म जीता है, नहीं, डुअल लाइफ का मतलब यहाँ वो नहीं है। आप सब तो समझदार हो यार, इतना तो पता ही होगा। ऐसा लगता है ना कि फाइव सिक्स क्लास के बच्चों को पढ़ा रहा हूँ, कभी कभी ऐसा लगता है। वैसे अच्छी बात है, आपको डिटेल में पता चल जाता है, कहानी सुनने में अच्छा लगता होगा। अब यहाँ देखिए Class Amphibia के बारे में कुछ बातें हैं। Life in aquatic as well as terrestrial habitats. ठीक है, डुअल लाइफ यानी कि एक्वाटिक में भी रहते हैं, लैंड पे भी रहते हैं। They are not found in marine habitats, लेकिन फ्रेश वाटर में देखने को मिलेंगे, मराइन हैबिटाट में नहीं, सी वाटर में आपको Amphibia का मेंबर देखने को नहीं मिलेगा। First chordate animals which came out of water. देखो प्रीवियस लेक्चर में मैंने आपको एक क्लास पढ़ाया था फिश का, लंग फिश। लंग फिश याद कीजिए, ऐसे फिश है जो लैंड पे पहली बार आए थे, कोशिश की थी लैंड पे आने की और लैंड पे आए भी थे, लेकिन लैंड पे आने में वो सक्सेसफुल नहीं हुए कंप्लीटली। ठीक है, लेकिन ये जो एक और क्लास है Amphibia का, इसके जो मेंबर्स थे ये फर्स्ट कॉर्डेट एनिमल्स है जो लैंड पे आने में सक्सेसफुल हुए। ठीक है, which came out of water.
ओके, तो ऐसे धीरे धीरे एवोल्यूशन हो रहा था और फिर Class Amphibia के जो मेंबर्स थे वो लैंड पे आए। लेकिन इनके अंदर भी एक दिक्कत हो गई, पता है क्या? देखो, they are not able to live on land permanently. Permanently ये लैंड पे नहीं रह सकते। They depend on water for their reproduction, यानी कि जब इन्हें अंडा देना होता है, एग लेइंग के समय इन्हें पानी में जाके अंडा देना होता है। क्यों? क्योंकि their eggs do not have a protective covering, यानी कि नॉन क्लिडोइक एग्स है। देखो इन जनरल एग्स के ऊपर कैल्शियम कार्बोनेट का एक लेयर होता है, ठीक है, जो कि एग्स को हार्श इन्वायरमेंट से, हार्श क्लाइमेट से प्रोटेक्ट करता है। और ऐसे एग्स को हम कहते हैं क्लिडोइक एग्स, जिन पे एक प्रोटेक्टिव कवरिंग हो। लेकिन Amphibia के जो एग्स होते हैं, एम्फीबियन के जो मेंबर्स के जो एग्स होते हैं, इनके ऊपर किसी तरह की प्रोटेक्टिव कवरिंग नहीं होती, कैल्शियम कार्बोनेट की कोई एक प्रोटेक्टिव कवरिंग नहीं होती, यानी कि नॉन क्लिडोइक एग होते हैं। तो अगर इसने एग को लैंड पे ले कर दिया ना, तो सूरज की गर्मी इतनी है कि जो अंडे हैं ना वो खराब हो जाएंगे, क्योंकि उस पर किसी तरह का प्रोटेक्टिव कवरिंग नहीं है। तो एग लेइंग के लिए इन्हें पानी में जाना होता है, तो depend on water for their reproduction, यानी कि लैंड पे आने में तो सक्सेसफुल हुए, लेकिन क्या ये कंप्लीटली सक्सेसफुल हुए Amphibia के मेंबर, बताइए? तो आप कहोगे नहीं सर। कंप्लीटली कौन सक्सेसफुल हुए? रेप्टाइल्स, क्रोकोडाइल्स, ठीक है, स्नेक्स, ये सब रेप्टाइल्स है, ये लैंड पे आने में कंप्लीटली सक्सेसफुल हुए। तो ऐसे आप एक पैटर्न अपने दिमाग में एवोल्यूशन का एक पैटर्न बनाए चलिएगा, ठीक है। तो वापस एक बार इसे रिवाइज करते हैं। Live in aquatic as well as terrestrial habitats, they are not found in marine habitats. First chordate animals which came out of water, पहला कॉर्डेट एनिमल जो पानी से बाहर आया, ठीक है, Class Amphibia, आपको याद रखना है। पर यह सक्सेसफुल हो गए थे कंप्लीटली? नहीं, क्यों? देखो, they are not able to live on land permanently. Land पे तो आए लेकिन लैंड पे परमानेंटली नहीं रह सकते। क्यों नहीं रह सकते? They depend on water for their reproduction, their eggs do not have a protecting covering, यानी कि नॉन क्लिडोइक एग्स होते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, moving on to the next slide. अब स्टूडेंट्स चलिए Class Amphibia का एक बड़ा ही फेमस मेंबर है फ्रॉग, उसी के बॉडी को हम स्टडी करेंगे तो हमें एक इन जनरल आइडिया मिल जाएगा कि Class Amphibia के फीचर्स और कैरेक्टरिस्टिक्स कैसे होते हैं, ठीक है। तो मैं फ्रॉग का एग्जाम्पल लेके आपको इस पूरे क्लास को अच्छे से, Class Amphibia को पूरे अच्छे से एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो देखिएगा, ये एक फ्रॉग है, ठीक है। Body is divisible into head and trunk. आपको एक हेड देखने को मिलेगा और साथ ही साथ ट्रंक देखने को मिलेगा। Tail is present in some amphibians. कुछ एम्फीबियंस में तो आपको टेल भी नजर आएगा, लेकिन फ्रॉग में टेल नहीं होता। कुछ और होते हैं जिनमें आपको टेल देखने को मिलेगा, वो एग्जाम्पल्स में हम देखेंगे जब हम Class Amphibia के एग्जाम्पल्स के साथ डील करेंगे। तो एक बार देखो, मैं लेबल कर देता हूँ इसके बॉडी को।
यहाँ पे तो आपको देखो, let me zoom it for you guys, ये रहा इसका हेड, ठीक है। कोई डरना नहीं फ्रॉग को देख के, मेरे को तो फ्रॉग से बड़ा डर लगता है इन जनरल पूछो, ठीक है, पता नहीं क्यों। स्नेक से उतना डर नहीं लगता जितना फ्रॉग से लगता है। <laughs> तो ये हेड है, ठीक, यहाँ पे आईज है, आईज विथ आईलिड्स, ठीक है। देखो मैं फ्रॉग के ऊपर आ गया, ये रहा हेड, ये आईज विथ आईलिड्स, यहाँ पे ये नॉस्ट्रिल होते हैं, छोटे छोटे नॉस्ट्रिल, ठीक है। अब ये, ये जो इसको मैंने यहाँ पिंक कलर में क्यों लिखा है, ये इंपॉर्टेंट है, ये एनसीईआरटी का है, ठीक है, इसको अच्छे से ध्यान रखिएगा। आईज विथ आईलिड्स, ये रहा हेड, ये रहा टिम्पैनम, यहाँ पे टिम्पैनम होता है जो रिप्रेजेंट करता है ईयर को। ये आपका ट्रंक वाला पार्ट, इसके ऊपर ये रहा स्किन, ठीक है। क्लोएका एक चेम्बर होता है, ठीक है, इसके बारे में आगे मैं पढ़ाऊंगा। क्लोएका चेम्बर आपको एकदम पीछे में देखने को मिलेगा। हाइंड लिम्स, पीछे के तरफ जो लिम्स होते हैं उन्हें हाइंड लिम्स कहते हैं, और पांच उंगलियां देखने को मिलती है, फाइव डिजिट्स, यहाँ पे फाइव डिजिट्स, उंगलियां नहीं अपेंडेजेस बोलो तो ज़्यादा सही है, फिंगर के जगह अपेंडेजेस बोलना बायोलॉजिकली ज़्यादा एक्यूरेट होगा। और फोर लिम्स, यहाँ पे आपको फोर डिजिट्स देखने को मिलेंगे, ठीक है, फोर लिम्स पे। तो यार यहाँ पे ऐसे बनाया नहीं है अच्छे से, लेकिन आप यहाँ मैंने लिख दिया, ध्यान रखिएगा। Four limbs four digit, hind limbs five digits, ठीक है। तो यहाँ पे हमने एक जनरल जो हमारा एक Amphibia है उसके बॉडी को हमने क्या किया, स्टडी किया, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं, moving on to the next slide. लेकिन उससे पहले सॉरी एक चीज़ ध्यान रखिएगा, जो स्किन होता है ना ये मॉइस्ट होता है, ठीक, स्किन मॉइस्ट होता है। तो देखो एक और कारण है कि ये लैंड पे हमेशा क्यों नहीं रह सकते, क्योंकि स्किन जो है मॉइस्ट है। अब अगर ये लैंड पे रहेंगे हमेशा तो सूरज की गर्मी से इनका जो लैंड, इनका जो स्किन है ड्राई हो जाएगा, तो इनको दिक्कत होगा, क्योंकि स्किन के ऊपर किसी तरह की कोई कवरिंग नहीं होती जो इनको सन के रेज से प्रोटेक्शन दे लंबे समय के लिए। तो इन्हें बार बार पानी में जाना पड़ता है अपने स्किन को वापस से मॉइस्ट करने के लिए, ठीक है। तो स्किन कैसा होगा, मॉइस्ट, विदाउट स्केल्स, किसी तरह का स्केल्स प्रेजेंट नहीं है, ग्लैंड्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, ग्लैंड्स प्रेजेंट होते हैं। और इनमें आपको मेटाक्रोसिस देखने को मिलता है। स्किन में मेटाक्रोसिस का मतलब होता है कलर चेंजिंग फिनोमेना। कुछ रेप्टाइल्स में और कुछ एम्फीबियाज में आपको देखने को मिलेगा कि जो इनके जो स्किन है ना वो कलर चेंज कर सकते हैं, कलर चेंजिंग फिनोमेना हम इसे कहते हैं, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं, moving on to the next slide. अब देखिए students, numerous glands are found for moistening the skin. Skin को मॉइस्ट, मॉइस्ट रखने के लिए बहुत तरह के ग्लैंड्स Amphibia के बॉडी के ऊपर प्रेजेंट होते हैं, and also poisonous glands are present in skin. कोई कोई Amphibia के मेंबर के बॉडी पे आपको पॉइजनस ग्लैंड्स देखने को मिलेगा। अब कई कबार किसी किसी मेंबर में ये पॉइजनस ग्लैंड्स एक्टिव होते हैं, किसी किसी मेंबर में इनएक्टिव भी होते हैं। तो just because poisonous glands present है इसका मतलब ये नहीं कि आ, वो हार्मफुल है, ठीक है। अगर ये पॉइजनस ग्लैंड्स एक्टिव है तब वो नुकसान पहुंचा सकता है आपको, ठीक है। तो कभी अगर आपको कोई ऐसा एक अजीब सा दिखने वाला कोई Amphibia दिख जाए तो उसको, उसको छूने मत जाना, ठीक है, क्योंकि क्या पता उसके जो शरीर पे जो पॉइजनस ग्लैंड्स है वो एक्टिव हो तो आपको नुकसान हो सकता है, ठीक। जैसे ये देखो, बड़ा ही फेमस एग्जाम्पल है बफो टोड होता है ये, टोड, बफो टोड, ठीक है। इनको देखो आप, इनके स्किन को अगर आप देखोगे ना, स्किन पे ऐसे ये ग्लैंड प्रेजेंट है, ये दिख रहे फूले फूले मोटे मोटे, तो ऐसा आपको टोड कभी नजर आए ना तो इसे छूना मत, क्या पता इसके जो पॉइजनस ग्लैंड हो ये एक्टिव हो, ठीक है, और फिर आपको दिक्कत हो जाए। कई कबार ये इनएक्टिव होते हैं तो हमें लगता है कि हाँ पकड़ने से कुछ नहीं होगा, क्या है एक छोटा सा मेढक ही तो है, लेकिन अगर ये पॉइजनस ग्लैंड एक्टिव निकला तब तो भैया दिक्कत हो जाएगा आपको, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं, moving on to the next slide. चलिए स्टूडेंट्स अब जानते हैं Class Amphibia के डाइजेस्टिव सिस्टम के बारे में। डाइजेस्टिव सिस्टम की बात करें तो देखिए well developed and complete alimentary canal present होगा विथ डाइजेस्टिव ग्लैंड्स, ठीक है। डाइजेस्टिव ग्लैंड्स होता है, कंप्लीट एलिमेंट्री कनाल होता है, लेकिन याद रखिएगा एक ग्लैंड सैलिवरी ग्लैंड जो होता है ये एब्सेंट होता है फ्रॉग्स के अंदर, ठीक है। Salivary glands absent in frogs. यहाँ देखो एक फ्रॉग है, इसका पूरा डाइजेस्टिव सिस्टम को यहाँ पे समझाया गया है, आप एक बार देख लीजिए। ये रहा ईसोफेगस, यहाँ पे ये ईसोफेगस है, ये स्टमक है, ये इंटेस्टाइन है, और यहाँ पे क्लोएका अपर्चर है, ठीक है, क्लोएका की ओपनिंग है। क्लोएका एक्चुअली ये है, ठीक है, इससे हम कहते हैं ये चेम्बर को हम कहते हैं क्लोएका, और ये जो क्लोएका है ये एक्सटर्नली बाहर की तरफ ओपन हो रहा है, जिससे हम कह रहे हैं क्लोएका अपर्चर, ठीक है, क्लोएका ओपनिंग। अब देखिए ये जो क्लोएका के चेम्बर है ना, इसमें पता है कौन कौन जाके ओपन होता है, इसमें एलिमेंट्री कनाल, यहाँ तक कि urinary bladder and genital genital ducts, ये सब कहाँ ओपन होता है, in this chamber called cloaca, और ये क्लोएका फिर आगे एक्सटर्नली बाहर की तरफ ओपन होता है, ठीक। तो यहाँ पे तो बस एलिमेंट्री कनाल को शो किया गया है, लेकिन याद रखिएगा यूरिनरी ब्लैडर भी कहाँ जाके खुलता है, क्लोएका में। जेनिटल डक्ट्स भी डक्ट्स भी कहाँ जाके खुलता है, क्लोएका में। अब एलिमेंट्री कनाल किससे रिलेटेड है, डाइजेस्टिव सिस्टम से। यूरिनरी ब्लैडर किससे रिलेटेड है, एक्सक्रीशन से। और जेनिटल डक्ट किससे रिलेटेड है, रिप्रोडक्टिव सिस्टम से। तो ये सब के सब कहाँ जाके ओपन होते हैं, into a common chamber called cloaca. Okay, चलो अब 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 अगला पॉइंट, टीथ के बारे में देखो। फ्रॉग में टीथ कैसा होगा, एक्रोडोंट, ठीक है। इनमें दांत कैसे होगा, एक्रोडोंट होगा। याद कीजिए फिशेस में भी टीथ कैसा था, एक्रोडोंट था, लेकिन Amphibia के कुछ मेंबर में आपको एक्रोडोंट तो फ्रॉग में दिखेगा, साथ ही साथ प्लूरोडोंट होगा, होमोडोंट होगा, पॉलीफायोडोंट भी होगा। तो टीथ कैसा होगा, प्लूरोडोंट होगा, होमोडोंट होगा, पॉलीफायोडोंट भी होगा Amphibia के मेंबर में। और फ्रॉग में कैसा है, एक्रोडोंट है।
ठीक है, चलिए याद रखिएगा। और ये सब चीज़ें क्या है, प्लूरोडोंट, होमोडोंट, पॉलीफायोडोंट, एक्रोडोंट, ये सब आप डाइजेस्टिव सिस्टम जब पढ़िएगा ना तो वहां पे इस चीज़ को डिटेल में पढ़िएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, moving on to the next slide. अब बात करते हैं Class Amphibia में रेस्पिरेशन की। तो देखिएगा रेस्पिरेटरी सिस्टम की बात करें तो रेस्पिरेशन जो होता है वो गिल्स से होता है इन लार्वा। और अडल्ट में बात करें, Amphibia के जो अडल्ट होते हैं, जो मेंबर्स अडल्ट होते हैं, उनमें रेस्पिरेशन कैसे होता है, skin, lungs and buccopharyngeal cavity में। तो लार्वा कैसे रेस्पिरेशन करते हैं, बाय गिल्स। और जो अडल्ट है वो कैसे करते हैं, स्किन, लंग्स या फिर बक्कोफेरेंजियल कैविटी। तो यहाँ देखो ये लार्वा है, ठीक है, फ्रॉग का लार्वा, इसे हम टैडपोल कहते हैं। यहाँ पे गिल्स प्रेजेंट है। अब एक चीज मैं आपको यहीं पे याद दिलाना चाहता हूँ, रिवाइज कराना चाहता हूँ। जब मैं आपको क्लास यूरोकॉर्डेटा पढ़ाया था उस समय भी मैंने आपको एक चीज़ बोला था कि यूरोकॉर्डेटा के जो लार्वा है उन्हें भी टैडपोल कहते हैं, और यहाँ Amphibia में जो फ्रॉग के लार्वा है इसे भी टैडपोल कहते हैं। तो कंफ्यूज मत होना, यूरोकॉर्डेटा के लार्वा को भी टैडपोल कहा जाता है एंड साथ ही साथ फ्रॉग के लार्वा को भी टैडपोल कहते हैं, ठीक। तो ये जो लार्वा होंगे कैसे रेस्पिरेशन कर रहे हैं, बाय गिल्स, और जो अडल्ट है वो कैसे कर रहे हैं, स्किन के थ्रू, लंग्स के थ्रू, ठीक है। साथ ही साथ यहाँ बक्कोफेरेंजियल कैविटी प्रेजेंट होती है, उसके थ्रू रेस्पिरेशन करते हैं। मोस्ट कॉमन रेस्पिरेटरी ऑर्गन जो है Amphibia में वो है स्किन। Amphibia क्लास के जो मेंबर्स होते हैं, ज़्यादातर मेंबर्स में देखा गया जो common, most common respiratory organ है वो है स्किन। तो स्किन से ही ज़्यादा टाइम पे, ज़्यादा टाइम देखा गया रेस्पिरेशन होता है, ठीक है, Class Amphibia के मेंबर्स में। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं, moving on to the next slide. अब चलिए बात करते हैं Class Amphibia के अंदर सर्कुलेटरी सिस्टम की। देखिएगा हार्ट इज थ्री चेम्बर्ड। कैसा हार्ट होगा, थ्री चेम्बर्ड हार्ट होगा, दो एट्रिया होती है और वन वेंट्रिकल प्रेजेंट होता है, ठीक है। आरबीसी जो होता है रेड ब्लड सेल्स, ये कैसे होते हैं, बाइकॉन्वेक्स होते हैं, ओवल होते हैं शेप में और न्यूक्लिएटेड होते हैं, न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है, ठीक। हार्ट कैसा है, थ्री चेम्बर्ड है। फिश में कैसा था याद कीजिए, टू चेम्बर्ड था, ठीक। वीनस हार्ट जिसे हम कह रहे थे, कुछ इस तरीके का होता है। इतना आपको डिटेल में लेबलिंग ध्यान में नहीं रखना है, ठीक है, बस एक बार देख लीजिए, ठीक। आपको at the end of the day मैंने क्या कहा था, वही फिगर अच्छे से पढ़ना है जो एनसीईआरटी में है, ठीक। बट आपको अगर एक्स्ट्रा नॉलेज के लिए अगर देखना है कैसा होता है हार्ट, उसका लेबलिंग जानना है तो देख लीजिए यहाँ पे ये आपका एक राइट ऑरिकल, ठीक है, यहाँ लेफ्ट ऑरिकल यानी कि दो एट्रिया प्रेजेंट है और एक वेंट्रिकल, ये रहा एक बड़ा सा यहाँ वेंट्रिकल प्रेजेंट है। ऑलराइट, ये रहा सुपीरियर वेना कावा, इधर ये रहा एक और सुपीरियर वेना कावा, इधर इंफीरियर वेना कावा, ये रहे पल्मोनरी वेन्स, ठीक। चलिए मेन तो यहाँ पे जो है वो ये है, ये याद रखना बस कि हार्ट जो है वो थ्री चैम्बर्ड होता है, दो एट्रिया एंड वन वेंट्रिकल होता है, ठीक है। Truncus arte arteriosus is well developed, इनमें आपको जो ट्रंकस आर्टेरियोसस होता है वो वेल डेवलप्ड मिलता है, इतना इंपॉर्टेंट पॉइंट है नहीं, you can skip this. Renal portal system and hepatic portal system are found, ये सब, ये दोनों पॉइंट तो उतना कुछ खास है नहीं, लेकिन फिर भी अगर आपने सर्कुलेटरी सिस्टम अच्छे से पढ़ा है और आपको जानना है कि रेनल पोर्टल सिस्टम कैसा होता है Amphibia के अंदर और हेपेटिक पोर्टल सिस्टम कैसा होता है, तो अच्छा होता है, फाउंड होता है, आर फाउंड, ठीक है। Truncus arteriosus is well developed, ठीक। तो ये आपको अगर आपने सर्कुलेटरी सिस्टम अच्छे से पढ़ा और आपके मन में डाउट है तो आप ये पढ़ सकते हैं फॉर एक्स्ट्रा नॉलेज। बाकी इस पूरे स्लाइड में, इस पूरे स्लाइड में इंपॉर्टेंट तो बस यही है, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं, moving on to the next slide. अब बात करें स्केलेटल सिस्टम की, तो स्केलेटल सिस्टम में देखिए स्कल कैसा होगा, डाइकॉन्डाइलिक होगा, ठीक है, यानी कि बस एक ऑसिपिटल कॉन्डाइल आपको देखने को, सॉरी दो ऑसिपिटल कॉन्डाइल यहाँ पे देखने को मिलेगा, ठीक। दो ऑसिपिटल कॉन्डाइल यहाँ पे होता है, एक ये रहा, ये शायद आपको यहाँ पे सही से नजर ना आ रहा हो, ठीक। तो ये हमारा फ्रॉक का पूरा स्केलेटल सिस्टम है, ऑलराइट, एंडोस्केलेटन है। ऑसिपिटल कॉन्डाइल कितने होते हैं, दो, तो उसके बेसिस पे स्कल को हमने डाइकॉन्डाइलिक कहा। ह्यूमंस में हमारे अंदर भी जो स्कल है ये डाइकॉन्डाइलिक होते हैं, याद करो फिशेस में, पाइसेस में ये जो स्कल थे कैसे थे, मोनोकॉन्डाइलिक, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं, moving on to the next slide. अब स्टूडेंट्स बात करते हैं सेंसरी ऑर्गन्स की, ठीक। आईज हैव आईलिड्स, ये तो मैंने आपको शुरू में ही बताया था, आईज विथ आईलिड्स, यानी कि ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एनसीईआरटी में अच्छे से लिखा गया है इसके बारे में कि आईज जो होते हैं इन पे आईलिड्स प्रेजेंट होता है। Only one ear ossicle columella, जिसे हम स्टेप्स कह रहे हैं, is present in middle ear, ठीक है। ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन ये इंपॉर्टेंट है। और टिम्पैनम रिप्रेजेंट द ईयर, ठीक है, ये जो टिम्पैनम है, टिम्पैनम है यहाँ पे, ये ईयर को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। And only one ear ossicle columella, जिसे हम स्टेप्स कह रहे हैं, is present in middle ear, ठीक। चलिए यहाँ पे बस उतना इंपॉर्टेंट है, ज़्यादा और कुछ खास नहीं, बस एक पॉइंट यहाँ पे याद रखिएगा, tympanum represent the ear and eyes जो है उन पे आईलिड्स प्रेजेंट होता है। देखो ये जो चैप्टर है ना Animal Kingdom, यहाँ पे समझने का कम है, याद आप कितना ज़्यादा कर सकते हो वो मैटर करता है। अब बहुत स्टूडेंट्स हैं जो एनसीईआरटी कंप्लीट कर लिए हैं, ठीक है, जो ड्रॉपर है शायद तो उनको थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा में मन होगा जानने का, तो वो ही एक्स्ट्रा चीज़ों में घुसे, बाकी आप एनसीईआरटी स्पेसिफिक रहो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन मैंने देखा यार एक चीज़, पाँच छः क्वेश्चन जो होते हैं वो आउट ऑफ एनसीईआरटी आते हैं। अब जिनको वो पाँच छः क्वेश्चन का रिस्क नहीं लेना है वो तो एनसीईआरटी स्पेसिफिक होके रहो, लेकिन जिनको पूरा एकदम 360 आउट ऑफ 360 जिनका गोल है भाई, उनको थोड़ा एक्स्ट्रा पढ़ना होगा, ठीक है।
ऑलराइट, चलिए आगे बढ़ते हैं, moving on to the next slide. Now cranial nerves are 10 pairs in number. 10 pairs of cranial nerves आपको देखने को मिलेंगे। Lateral line sensory system is found only in larval stage. Larval stage पे आपको लैटरल लाइन सेंसरी सिस्टम देखने को मिलता है, याद करो आपने पाइसेस में भी पढ़ा है। एक्सक्रीटरी ऑर्गन किडनी होता है, एक पेयर होता है किडनी का, दो किडनी देखने को मिलेगा, एक पेयर। किडनी के ओरिजिन के बेसिस पे इन्हें हम मीजोनेफ्रिक कहते हैं, मीजोनेफ्रिक यूरियोटेलिक होते हैं, ठीक है। यूरियोटेलिक यानी कि एक्सक्रीटरी मैटर क्या है, urea. But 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 tailed amphibians and larva are ammonotelic. जो टेल्ड एम्फीबियंस है, मैंने कहा था कुछ एम्फीबियंस में आपको टेल नजर आएगा, ऐसे एम्फीबियन या फिर जो लार्वा होते हैं Amphibia का, ये अमोनोटेलिक होते हैं। एक्सक्रीटरी वेस्ट क्या होता है, अमोनिया, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। Class Amphibia के जो मेंबर्स हैं ये पोइकिलोथर्मिक होते हैं, यानी कि कोल्ड ब्लडेड होते हैं, ठीक। हाइबरनेशन और एस्टिवेशन इज फाउंड। देखिए समर और विंटर के बेसिस पे हम हाइबरनेशन एंड एस्टिवेशन कह रहे हैं। अगर विंटर का समय है और ये जो Amphibia है इनको बड़े ही आराम से रहना है, ठीक है, तो ये क्या करते हैं, हाइबरनेशन में चले जाते हैं, अपने मेटाबॉलिक एक्टिविटी को स्लो कर लेते हैं, ठीक है, ताकि ज़्यादा एनर्जी इनका बॉडी जो है यूटिलाइज ना करे और ये विंटर को अच्छे से, विंटर का जो पूरा समय है उसको एक जगह बैठे-बैठे काट दे, ठीक है, तो हाइबरनेशन में चले जाते हैं। अब यही चीज़ अगर ये समर के टाइम कर रहे हैं, कर रहे हैं तो हम उसके लिए टर्म यूज़ करते हैं एस्टिवेशन। विंटर में कर रहे हैं तो हाइबरनेशन, ठीक है, और समर में वही चीज़ कर रहे हैं तो हमने उसके लिए टर्म लिख दिया एस्टिवेशन, ठीक। तो हाइबरनेशन और aestivation is found. Sexes are separate, यानी कि डायशियस होते हैं, एक फीमेल नजर आएगा एक मेल नजर आएगा, ठीक। चलो आगे बढ़ते हैं, moving on to the next slide. अब देखिए इनके अंदर फर्टिलाइजेशन कैसा होता है। फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल होता है and takes place in water, water में होता है फर्टिलाइजेशन, ठीक है। Some animals show internal fertilization, लेकिन Amphibia के कुछ मेंबर है उनमें फर्टिलाइजेशन इंटरनल होगा, मोस्टली तो आपको एक्सटर्नल देखने को मिलेगा। और फर्टिलाइजेशन कहाँ होता है, टेक्स प्लेस इन वाटर, ठीक। दे आर ओविपेरस, अंडा देते हैं, ले एग्स इन वाटर, ठीक है। देखो फ्रॉग विद एग्स, यहाँ पे एक फ्रॉग है वो अपने अंडों के साथ बैठा हुआ है यहाँ पे, और इन्हें ये वाटर में ले करता है क्योंकि नॉन क्लीडोइक एग्स है, राइट, आउटर कवरिंग नहीं है, तो अगर लैंड पे रहेंगे तो डैमेज हो जाएंगे सन के हीट से, इसीलिए पानी में जाके जो फ्रॉग्स है वो अपने अंडों को ले करते हैं, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं, moving on to the next slide. अब बात करते हैं डेवलपमेंट की। तो डेवलपमेंट कैसा होता है, इनडायरेक्ट होता है, यानी कि लार्वल स्टेज होगा। फ्रॉग के लार्वा को हम टैडपोल कहते हैं, देखिए टैडपोल, टैडपोल लार्वा, ठीक है। रेस्पिरेशन कैसे होता है, गिल्स के थ्रू।
और याद करो यूरोकॉर्डेटा के लार्वा को भी हम टैडपोल कहते हैं। एक्सोलोटल लार्वा ये सैलामेंडर का लार्वा है। सैलामेंडर मैं आपको अभी आगे इसका फिगर दिखाऊंगा, इमेज दिखाऊंगा एग्जाम्पल्स में। सैलामेंडर एक टेल्ड एम्फीबियन है, ठीक है, टेल प्रेजेंट होता है, ऑलराइट। और सैलामेंडर के लार्वा को हम कहते हैं एक्सोलोटल लार्वा, ठीक है। तो लार्वा में अगेन गिल्स से रेस्पिरेशन होगा, ठीक है, यहाँ पे आपको गिल्स नजर भी आ रहे होंगे, ओके। एक्सोलोटल लार्वा जो है इसे बहुत लोग शौक से अपने एक्वेरियम में पालते भी हैं, ठीक, दिखने में सुंदर होता है, देखो ना कितना सुंदर लग रहा है, ठीक। तो इन्हें बहुत जन एक्वेरियम में पालते भी, ऐसे फ्रॉग को भी बहुत जन पालते हैं, फ्रॉग जो टैडपोल है इन्हें भी बहुत जन एक्वेरियम में पालते हैं, आप देखे होंगे, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं, moving on to the next slides. अब बारी आई एग्जाम्पल्स की। देखो ज़्यादा एग्जाम्पल्स है नहीं, ठीक है। पहले तो आपको सबसे मेन फेमस एग्जाम्पल इनका याद रखना है फ्रॉग, जिसका हम राना नाम से जानते हैं, इनका साइंटिफिक नेम राना, ठीक है। कॉमन भाषा में फ्रॉग कह दो, कॉमन नेम। इक्थायोपिस ये लिम्बलेस एम्फीबियन है, यानी कि आपसे अगर कोई पूछे बताओ लिम्बलेस एम्फीबियन कौन सा है, क्या नाम है उसका, तो आप बोलोगे Ichthyophis is a limbless amphibian. किसी तरह का लिम्ब देखो, हाइंड लिम्ब या फोर लिम्ब प्रेजेंट नहीं है, लेकिन यहाँ पे देखिए आपको फोर लिम्ब और हाइंड लिम्ब भी दिख जाएगा फ्रॉग में। चलिए आगे देखते हैं और भी एग्जाम्पल्स। फिर आया एक और एग्जाम्पल आपका ट्री फ्रॉग, ठीक है, बहुत छोटे छोटे होते हैं दिखने में, हाइला इन्हें हम कहते हैं साइंटिफिक नेम ट्री फ्रॉग। ये रहा सैलामेंड्रा, जिसका कॉमन नेम है सैलामेंडर, टेल्ड एम्फीबियन, देखो टेल प्रेजेंट है, ट्रंक है और साथ ही साथ हेड भी है, ठीक। और ये हमारा बफो, बफो, ठीक है, बफो जिसे हम टॉड कह रहे हैं, इनके ऊपर याद रखिएगा पॉइजनस ग्लैंड्स होता है, तो थोड़ा बच के रहिएगा, ठीक है, कहीं दिख जाए तो पकड़ने मत चले जाइएगा, इसे दूर ही रहिएगा इन सब चीज़ों से। चलो तो यहाँ पे ये जो हमारा लेक्चर है Class Amphibia का होता है समाप्त। मिलता हूँ मैं आपसे Animal Kingdom के अगले लेक्चर में, तब तक के लिए bye, thank you, take care.